Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jiojeevan पर हार्दिक स्वागत है। स्त्री या महिलाओं के होठों पर तिल होने का क्या मतलब होता है? दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि हमारे शरीर पर पाए जाने वाले काले निशान, जिसको कि हम तिल भी कहते हैं, हमारे भविष्य और चरित्र के बारे में बहुत कुछ बताते हैं। दोस्तों, यदि यह तिल हमारे होठों के आसपास हो तो इसका क्या मतलब होता है? दोस्तों, समुद्र शास्त्र में इसकी विधिवत विवेचना की गई है। तो आइए जानते हैं, यदि हमारे होठों के आसपास ये काले तिल होते हैं तो उसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, यदि किसी भी स्त्री के ऊपरी होठ के दाएं तरफ तिल हो तो वह बहुत भाग्यशाली मानी जाती है। कहते हैं कि इनका जीवन साथी इनको बहुत प्यार करता है और इनके किसी भी मामले में इनका भरपूर साथ भी देता है और इनकी वैवाहिक ज़िंदगी बहुत सुखमय व्यतीत होती है। दोस्तों, होठ के ऊपर की दाहिने तरफ तिल होना बहुत ही सौभाग्य सूचक माना जाता है, परंतु यदि यही तिल होठ के ऊपर के हिस्से के बाईं तरफ होता है तो यह अच्छा नहीं माना जाता। दोस्तों, इन स्त्रियों के जीवन साथी के साथ बराबर विवाद बना रहता है और छोटी-छोटी बात पर इनकी बहस होती रहती है। दोस्तों, ऐसी स्त्रियां व्यवहार कुशल होती हैं और यह व्यवहार कुशलता की वजह से अपनी घर गृहस्थी सही तरीके से चला पाती हैं, परंतु इनके जीवन साथी का पूर्ण सहयोग इनके साथ नहीं हो पाता है। दोस्तों, यदि स्त्री के निचले होंठ के दाएं भाग में तिल होता है तो यह बहुत ही सौभाग्यवर्धक माना जाता है। दोस्तों, ऐसी स्त्रियां अपने क्षेत्र में बहुत प्रसिद्धि प्राप्त करती हैं, साथ ही साथ इन्हें मान सम्मान प्रतिष्ठा भी आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, ऐसी स्त्रियों में गजब की आकर्षण शक्ति होती है, परंतु इनका लगाव विपरीत लिंग से अधिक होता है और यह अपने मन की बात बहुत आसानी से मनवा लेती हैं। दोस्तों, ऐसी स्त्रियों को जीवन के हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है, परंतु इन्हें भोजन में कोई खास लगाव नहीं होता। दोस्तों, यदि किसी स्त्री के निचले होंठ के बाएं भाग में तिल होता है तो यह अच्छा नहीं माना जाता। यह किसी विशेष रोग के होने का सूचक होता है, परंतु ऐसी स्त्रियां अच्छा भोजन, अच्छे वस्त्र की शौकीन देखी गई हैं। दोस्तों, सामान्यतः इनका जीवन अच्छी तरीके से व्यतीत हो जाता है और यह सामान्यतः खुश भी देखी जाती हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं कि यदि किसी महिला के होठों पर तिल होता है तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, यदि किसी महिला स्त्री के होठों पर तिल होता है तो ऐसी स्त्रियां बहुत रोमांटिक मानी जाती हैं। दोस्तों, ऐसी स्त्रियों में गजब की आकर्षण क्षमता होती है जिससे लोग आसानी से इनके दीवाने बन जाते हैं। दोस्तों, ऐसी स्त्रियां भोग विलास की भी शौकीन होती हैं और ऐसी स्त्रियों को अपने पति को खुश रखना अच्छे तरीके से आता है। कभी-कभी ऐसी महिलाएं चालाक प्रवृत्ति की देखी गई हैं। इनको दूसरों से कैसे अपनी बात मनवानी है यह अच्छे तरीके से आता है।
दोस्तों, जिन महिलाओं के होठों पर तिल होता है उनको कभी-कभी बातूनी भी देखा गया है। इनको बातचीत करने का बहुत शौक होता है। दोस्तों, ऐसी स्त्रियों को कामुक तथा उन्मुक्त विचारों वाली माना जा सकता है, परंतु इनका भाग्य अत्यंत प्रबल होता है और इनको जीवन के क्षेत्र में सफलता जरूर प्राप्त होती है। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में आपको चेहरे के अन्य भाग में तिल होने का मतलब बताऊंगी। आशा करती हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।